अलो फ्रेंड्स गूड आफ्रनोन एंड वैलकम बैक टू दे चैनल फ्रेंड्स अभी मैं हूँ अपने घर पे और मेरे हाथ में है एक बाकी और मैं जा रहा हूँ एक गन्ना काटने यानि कि सुगर के और चलिए फिर तो चलते हैं गन्ने के खेट में और एक गन्ना काटते हैं और फिर इसको खाएंगे तो ये देखिए हमारा गन्ना है और इसके पास में ये है लेसुन ये देखिए लेसुन है ये देखिए धान इधर फोड़ा से लगा हुआ है इधर सब धान कडिया है रेपर से कटा है दान और ये धान यहां पर मसी नहीं पहुंच वाई है तो हाथ से कटना पड़ेगा बाकी से तो आई ये गन्ने के अंदर चलते हैं और देखते हैं इसमें है कोई अच्छा गन्ना तो इसको काटके निकालते हैं फिर अभी मैं आग यहां हो गन्ने के खेत के अंदर और ये देखिए जो पतियां है गन्ने की यह बहुत ही डेंजरस होती है अगर इसे गर्दन पाप इसको रगड देंगे तो आप तुर्णत कड जाएगा चिल जाएगा और आपे खुजली बाइजरस होने लगता है तो बहुत दिकत होता है तो हमें इस से बचके इसमें से गन्न निकालना है आप अचारी जाएगा चुकान वंबर और यह जाएगा घुटारी है शुर्टियू को सब्साकुरा है कर दो कर दो कर दो दो करद आगा ही से तो फाइनली फ्रिंड मैंने एक गन्ना काट लिया है ये देखिया उसका एक टुकड़ा और मैंने इसके तीन टुकड़े किया बाके बाकत गहर gratitude एक हो के अच्छे चे और लेके आया हूं और जा रहा हूं और जा रहा हूं अपने खेत को तब हिस खेट में हम लोगों का सर्सो पयरा गया है I will एब द्धान लगा है नियुक्ण द्धान तब भी हम लोग ने सर्सो की बॉइए कर दी थी अभी अच्छा जब गया है और अब इसे सिछना है और किस्में है मतर मेरा और आगे मसुरी रह्त लोग बुवाई होई है कि कौन सा फसल अच्छा जमा है कौन सा नहीं जमा है और अभी पूरी बुवाई नहीं होई है कल होगी आधी बुवाई तो चलिए फिर चलते हैं और गन्ने का मज़ा लेते हैं बहुत लग गन्ने का जूस पीना पसंद करते हैं बट जो गन्ना ऐसे खाने में मज़ा है वो जूस पिन में मज़ा नहीं है आप जूस एक दो या तीन ग्लास पर पाएंगे बट ऐसे गन्ना आपको खान रहेगा तो एक दो तीन चार गन्ना भी खा सकते हैं ऐसे बहुत मज़ाता है बट अगर आपका दात मजबूत है तभी खाईए उन्हें जबडों में दर्द होने लगता है ज्यादा गन्ना खाने से की यह जो यहां से आप खेट देख रहे हैं उपर पीपर तब जितना भी जोता हुआ कि दिखाई दे रहा है यह सब हमारा खेत है और इसमें सरCot चना और उपर गहूं की बुगई हुई है अब ही सरसो बहुत Chief छोटे चना निकल रहा है कि नहीं और इसमें बॉआ गया है चना और देखे चना भी अब जम रहा है यह देखिए यहां पर एक चना है और वहां पर एक चना है देखे चने का पौधा कि चलूंगा यहां से सिधे नहर पर देखूंगा वहां पर ग्यों की फसल कैसी हुई है मतलब अभी ग्यों का जमा हुआ है कि नहीं है और जमा हो गया होगा तो उस्सी चाहिए करना पड़ेगा उसका आँप हां अगर आपके घर में गन्ना है तो आप उसे जरूर खाईए कि गन्ने में बहुत ही ज्यादा आयरेन की मात्रा होती है और यह हमारी उनकी सिस्टम को बहुत ही सही रखता है और गन्ना खाने से हमारे जबड़ों का भी एक्सराइज हो जाता है जिसे जबड़े और दात दोनों मजबूत रहते हैं यह देखिए हम लोगों का बांस का पेड़ और यह सब मेरे बड़े पापा का खेत है और उसमें ग्यों की दुआई हो गया है दूए। देखिए सब गयों निकल गया है यह सब उनका खेती कोई और करता है वहर लोग नहीं करते हैं और तो हम दो और चलते हैं मैं आपको अपने नहर पर लेılar ले चल कि यह देखिए हमारा खेत है और इसमें भी गेहूं अब जम रहा है दीरे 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 गेहूं का पौधा है यह सब छोटा-छोटा अब चलिए चलते हैं नहर पे नहर में पानी नहीं है थोड़ा मुड़ा पानी है चलिए आपको दिखाता हूं और यह दान का बोजा रखा हुआ है दूसरे का है अब इसको टेक्टर से ब्रौवा जाएगा और धान और वाल को अलग करके धान घर में ले जाएंगे और वाल को काटके इसका चारा मना के जानोरों को खिलाएंगे और यह हमारा मर्चा इसको सीचना है कलिया पर तो मसीन हम लोग लगाएंगे नहर में पानी होगा तो और इसको सीचेंगे कि अज़े देखिए हरा हरा मर्चा बहुत तीखा है और देखिए पूरा नहर खाली है नहर में थोड़ा सा पानी है और एक बार जब नहर पुरा भरा हुआ था तो मैंने वीडियो बनाया था और वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बाक्स में मिल जाएगा उस वीडियो का लिंक और हिंडी स्क्रीन में आप चाहर से चाहें वाँ से देख सकते हैं और देखिए छोटे-छोटे बच्चे नहर के पास पानी में खेल रहे हैं सर्थ मश्ली पकड़ रहे हैं लग रहा है और अब मैं चलूँगा राजू के घर बहुत दिन हो गया उसके घर में गया नहीं हूँ लगता है दो तीन महीनी हो गया काम इतना ज्यादा था और मैं बीच में कलकता चला गया था फिर कलकता से आया तो बनारस चला गया और अभी मैं बनारस आया तो फिर दस दिन से घर में बहुत ज्यादा काम था थेती का काम पुरा कतम हो चुका है बाद मैं राजू घर कैसा है वो और यहां से चलेंगे नीचे यह जो खित देख रहे हैं इसमें कनया का मर्चा था पूरा मर्चा कनया ने जोद के इसमें सर्सो लगा दिया है और उदर थोड़ा से उसका मर्चा बचा हुए और वह सामने जो घर दिखाए दे रहा हुआ ही राजु का घर है तो फैनली फ्रेंड्स मैं राजु के घर से आ गया हूँ और जा रहा हूँ अपने घर और मैं खेत के बीच से होते हुए जा रहा हूँ दिखे चारो तरफ यह सब ताज के अलने जोता गया है इसमें बुआई हो चुकी है तो इस दिन में यह सब अब इसमें यहूं चना जो ज जिसने जिसने जो भी बीच लगाया होगा यह सब बाहर निकल जाएगा तो मैं अभी आ चुका हूँ नाली के उपर और पीछे देखिए उधर मेरा बास दिखाई दे रहा है चलिए फिर अब चलते हैं यहां से फटा फट से घर और वो जो सामने दिखाई दे रहा है वो है वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल सूपर सोनुकमार को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा तो फिर मिलते हैं एक नए ब्लाग में तब तक के लिए बाइबाइबाइ फ्रें ज कर्साना की ताकि firmin पात कर वाइबाइबाइबाज कर वाइबाइबाँ लिए खवाईभियो का फिर जिए हैंगा तो, मौन zobaczy piace हैं उने तो we goin!!